नमस्कार, सिटी पोस्ट में आपका स्वागत है। मैं स्नेहा भारती आपके साथ। बिहार पंचायत चुनाव से जुड़े इस वक्त की एक बड़ी खबर सामने आ रही है। कल से दूसरे चरण के नॉमिनेशन का दौर शुरू हो जाएगा। जी हाँ, कल से यानी कि 7 सितंबर से दूसरे चरण के लिए नॉमिनेशन का जो दौर है वो शुरू हो जाएगा। और ये जो नॉमिनेशन का दौर है नाम दाखिल करने का, वो 13 सितंबर तक चलेगा और नाम वापसी की तारीख 18 सितंबर तक रखी गई है। जी हाँ, इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कि 13 सितंबर तक अंतिम तिथि है नामांकन के लिए, 18 सितंबर तक नाम वापसी की अंतिम तिथि है। उम्मीदवारों को इसी दिन चुनाव चिन्ह भी आवंटित किया जाएगा। 29 सितंबर को दूसरे चरण का मतदान होना है। राज्य निर्वाचन आयोग ने इस बार पंचायत चुनाव की गाइडलाइंस में काफ़ी कुछ बदलाव किया है, इसलिए नॉमिनेशन प्रक्रिया में भी कई नए नियम जोड़े गए हैं। नामांकन प्रक्रिया के लिए प्रखंड के बीडीओ निर्वाची पदाधिकारी बनाए गए हैं। वहीं नॉमिनेशन प्रक्रिया में सहयोग के लिए कई नामित सहायक निर्वाची पदाधिकारी मौजूद रहेंगे। यहां पर जिला परिषद पद के प्रत्याशी को छोड़कर सभी पदों के लिए नॉमिनेशन होंगे। जिला परिषद पद के उम्मीदवार एसडीओ के पास जाकर के नॉमिनेशन करेंगे। नामांकन प्रक्रिया में कोई दिक्कत नहीं हो, इसको लेकर के प्रखंड के निर्वाची पदाधिकारी, सहायक निर्वाची पदाधिकारियों और अन्य कर्मियों को ट्रेनिंग भी दी गई है। नॉमिनेशन के समय चुनाव आयोग से जारी तमाम गाइडलाइन का पालन करना होगा। निर्धारित प्रपत्र में नामांकन लिया जाएगा। शपथ पत्र पूरी तरह से भरा रहना चाहिए। जी हाँ, एक बात और जो महत्वपूर्ण है आपको बता दें, वो ये है कि कैंडिडेट अपने चुनाव क्षेत्र के ही किसी शख्स को प्रस्तावक के रूप में ले जाए। कैंडिडेट भी उसी क्षेत्र का मतदाता होना चाहिए। नॉमिनेशन प्रपत्र के साथ एनआर रसीद की मूल प्रति संलग्न रहनी चाहिए। आरक्षण को लेकर के आरक्षित अभ्यर्थी अपना जाति प्रमाण पत्र की कॉपी जरूर उन्हें अभ्यर्थियों को देना होगा। इसके अतिरिक्त जारी निर्देश में कहा गया है कि नामांकन स्थल पर किसी भी तरह की नारेबाजी नहीं होगी, क्योंकि निषेधाज्ञा लागू रहेगी। जी हाँ, जो आचार संहिता है वो लागू रहेगी। वहीं नॉमिनेशन करने के लिए अपने आने वाले हर एक कैंडिडेट के नॉमिनेशन प्रक्रिया की वीडियोग्राफी भी होगी। वहीं नॉमिनेशन करने के लिए आने वाले हर एक कैंडिडेट के नॉमिनेशन प्रक्रिया की वीडियोग्राफी भी होगी। नामांकन दिन में 11 बजे से लेकर के शाम 4 बजे तक होगा। इस दौरान नामांकन परिषद में किसी भी तरह का शोर शराबा और नारेबाजी नहीं करनी है। जी हाँ, तो एक बार फिर से शेड्यूल जारी हो गया है सेकेंड फेज के लिए, यानी कि कल से नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो रही है। अंतिम तारीख नामांकन भरने का 13 सितंबर है, माफ कीजिएगा 13 तारीख है, 13 सितंबर है और नाम वापसी को 18 सितंबर निर्धारित किया गया है। 18 सितंबर तक आप नाम वापसी कर सकते हैं। तो शेड्यूल जारी कर दिया गया है पंचायत चुनाव को लेकर के। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही थी। अगर आपको ये खबर अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो कीजिएगा। धन्यवाद।